हेलो दोस्तों, मेरा नाम धनंजय है। आज मैं आपको अगेन अगेन इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि बहुत सारी वीडियोस मैं इस बुक पे बना चुका हूँ। हालांकि इस इस वीडियो में मैं थोड़ा सा अपनी तरफ से भी कुछ पॉइंट ऐड कर रहा हूँ, एग्जैक्टली कॉपी पेस्ट नहीं किया है मैंने rich dad and poor dad में। तो मैंने एक तरफ पुअर डैड रखा है, एक तरफ rich डैड रखा है। मतलब एक जो थॉट है वो ट्रेडिशनल थॉट है, एक तरफ रखा है मैंने जो you know थोड़ा स्मार्ट थॉट है, फाइनेंशियल थॉट है, दिमाग जहाँ पे ज़्यादा लग रहा है, पैसा जहाँ पे ज़्यादा बन रहा है, वो वाला थॉट है। तो मैं अपने बारे में बता दूं, मैंने IIT Kanpur से masters in quantitative analysis and risk management की डिग्री ली है एंड मैं IIM Lucknow से स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट किया है और Finance पे ज़्यादातर वीडियो बनाता हूँ, कॉरपोरेट पे, Finance पे, Strategy पे। ओवरऑल मेरा निश कोई एकदम Finance ही नहीं है, मैं इन सारी चीज़ों पे नॉर्मल एक प्रोफेशनल लाइफ पे वीडियो बनाता रहता हूँ। तो यहाँ पे मैं आपको दो पॉइंट देने वाला हूँ, पुअर डैड का जो थॉट है और rich डैड का थॉट है। आप देखो आपका थॉट किधर की तरफ जा रहा है। Rich डैड का जो थॉट है वो बड़ा प्रोग्रेसिव है, बड़ा अच्छा आउटपुट लेके आता है, तो हम सबको कोशिश करनी चाहिए कि हम उस तरफ अपनी थॉट रखें। वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करिएगा चैनल को और वीडियो को तो लाइक करिएगा ही करिएगा। चलिए, पुअर डैड क्या कहते हैं, खूब पढ़ो, एकेडमिक में ध्यान दो, बुक्स करो, पढ़ाई करो, पढ़ाई से काफ़ी अच्छी नौकरी मिल सकती है, यहाँ से आप आगे जा सकते हो। This is the only way through which you can grow and rich and become rich. Rich dad क्या कहते हैं, Finance पढ़ो, पढ़ाई उतना करो, ठीक है पढ़ाई भी करो, लेकिन Finance ज़्यादा पढ़ो, तरीके सीखो, अर्निंग करो, मनी को समझो, पैसे को समझो, हाउ टू, जितनी जल्दी आप अंडरस्टैंड कर जाओगे पैसा क्या है उतना ही आपको फायदा होगा। ये कहते हैं rich डैड। आप क्या कहते हो सोचो। दूसरा पॉइंट है, पुअर डैड कहते हैं अभी पैसे के बारे में मत सोचो, पैसा आएगा, अभी पढ़ाई करो, सिर्फ पढ़ाई करो। Rich डैड कहते हैं पैसे के बारे में अभी से सोचो, अगर अभी से सोचोगे पैसे के बारे में तभी आगे उसकी वैल्यू समझ में आएगी और उसको आप बना पाओगे। पुअर डैड तीसरे पॉइंट में क्या कहते हैं, अच्छी जॉब लो, रिस्क फ्री रहता है, टेंशन नहीं रहती है, फिक्स सैलरी आती है और आपको शाम को आप घर आ जाते हो, कोई रिस्क नहीं रहता। Rich डैड कहते हैं बिजनेस करो, रिस्क लो, कैलकुलेटेड रिस्क लो और उसको इवेलुएट करो, काफ़ी पैसा आएगा, लंबे टाइम तक आएगा, कम मेहनत करनी पड़ेगी, बाद में टेंशन फ्री रहोगे। तो ये rich डैड कहते हैं। फिर पुअर डैड फोर्थ पॉइंट में क्या कहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा काम करो, खूब मेहनत करो, खुद काम करो। और rich डैड क्या कहते हैं, खुद काम मत करो, दूसरों से करवाओ, समय को खरीदो, समय को खरीदो। समय के खरीदने पे मैंने कुछ वीडियोस बनाए हैं, Purchase time. इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा और ये वीडियो आपके काफ़ी करीब रहेगी क्योंकि मैं अपने personal एक्सपीरियंस से इस वीडियो बनाया, इस वीडियो को बनाया। इसमें मैंने कुछ भी झूठ नहीं बोला है, कुछ भी बुकिश नहीं बोला है, कुछ भी मैंने कहीं और से किसी और की बुक से नहीं लिया है। It it is complete my own experience. जो मैंने उसको फ़ायदा लिया है उस फ़ायदे को मैंने Share किया है। फिर पुअर डैड पाँचवें पॉइंट पे क्या कहते हैं? पाँचवें पॉइंट पे कहते हैं यार घर खरीद लो, कार खरीद लो ईएमआई से। आजकल तो काफ़ी ईएमआई से मिलती है चीज़ें। Rich डैड कहते हैं एसेट खरीदो, don't buy liability, buy assets. Asset क्या होता है? जो आपको पैसे कमा के देता है। लायबिलिटी क्या होती है? जो आपसे पैसे लेके जाती है। कई लोग सोचते हैं घर कैसे लायबिलिटी हो गया, वो तो एसेट है हमारा। ये हमारी थॉट है। अगर आपने ईएमआई पे घर लिया है तो बहुत बड़ी आपकी लायबिलिटी है। आप हर महीने जो ईएमआई देते हो वो आपके रेंटल से कहीं ज़्यादा होता है। कैलकुलेट करके देखना, एक मान लो एक करोड़ का घर लिया आपने तो उस पर जो आप ईएमआई दोगे लगभग लगभग आप उस पर एक लाख अस्सी हज़ार इस तरह से ईएमआई दोगे। एक लाख का घर का जो रेंटल है ना वो आराम से आपको पच्चीस हज़ार रुपये में मिल जाएगा। Twenty five thousand per month पे आपको रेंटल मिल जाएगा। अब वहाँ अस्सी हज़ार रुपये ई एम आई दोगे तो पहले तो fifty five thousand per month आप ज़्यादा दे रहे हो। आप ज़रा कैलकुलेट करके देखो जो आपने लोन लिया उसका इंटरेस्ट क्या है। उतना ज़्यादा जो इंटरेस्ट उसमें लग रहा है, आपका पैसा वो ड्रेन कर रहा है, उतना ज़्यादा घर शायद ग्रो ना कर रहा हो। तीसरी बात <laughs> तीसरी बात यह है कि घर खरीदने में बैंक पूरा लोन थोड़े देता है, आपको मार्जिन मनी भी तो देनी पड़ती है। मान लीजिए जनरली बीस पच्चीस परसेंट मार्जिन मनी होती है, तो ट्वेंटी फाइव लाख आपने एक करोड़ के घर में अपना भी ब्लॉक कर दिया है, उसका भी तो इंटरेस्ट आप खो रहे हैं, उसका भी तो ग्रोथ अपॉर्चुनिटी आप खो रहे हैं। तो ये होती है लायबिलिटी। सो लायबिलिटी कई बार हम अच्छे से कैलकुलेट नहीं कर पाते। तो अगर हम उसको अच्छे से कैलकुलेट करते हैं तो मुझे नहीं लगता कोई प्रॉब्लम आपको होगी। So it was all the lesson of Rich Dad and Poor Dad. I hope you liked it and please subscribe the channel if you like and इस वीडियो को भी लाइक करिएगा। Thank you very much, bye bye, take care.